Hello friends, this is aradhyapiyali. इस तरह का इन्फिनाइट लूप और जूम आपने फ़िल्में और टीवी सीरियल्स में देखा होगा। ये देखने में काफ़ी अच्छा लगता है और एक सिनेमैटिक इफ़ेक्ट भी देता है। इसे बनाना बहुत ही आसान होता है, तो चलिए हम शुरू करते हैं। इस Infinite zoom को बनाने के लिए हमें पाँच ट्रैक्स के लिए चार फोटोग्राफ्स और मैंने एक वीडियो लिया है। मैं आपको फ़ोटोग्राफ्स दिखा देती हूँ। ये मेरा पहला फ़ोटोग्राफ है, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ और एक मैंने वीडियो यूज़ किया है। मैंने OpenShot में चारों पिक्स, हमारा जो वीडियो है उसे इंपोर्ट कर लिया है। तो एक एक करके मैं हमारे जो ट्रैक्स हैं उनमें ये पिक्स को लगाना शुरू कर रही हूँ। मैं आपको यहाँ बता दूँ कि मैंने पहले पिक को छोड़कर बाकी सभी पिक का एक ग्रीन स्क्रीन के साथ पिक रखा है और एक विदाउट ग्रीन स्क्रीन के साथ पिक रखा है। ज़रा इसको ऊपर कर लेती हूँ। यहाँ पे जो सबसे पहला जो ट्रिक आप अगर कह सकते हैं वो ये है कि हमारा जो पहला ट्रैक है उसमें जो पिक है उससे सेकंड वाला ट्रैक का जो पिक होगा वो एटलीस्ट पाँच सेकंड्स के लिए ज़्यादा होना चाहिए। तो मैंने क्या किया है कि मेरा पहले पिक के मुकाबले मैंने सेकंड पिक को पाँच से सात सेकंड ज़्यादा रखा है। और सेकंड से जो थर्ड पिक होगा वो भी पाँच से सात सेकंड ज़्यादा रखा है। इस तरीके से मैंने अपने सारे पिक्स को यहाँ पे लगा लिया है। इसका जो दूसरा ट्रिक ये है कि ग्रीन स्क्रीन के नीचे का जो फोटोग्राफ है वो आप नॉर्मल रखिए और जो आगे वाला जो फोटोग्राफ होगा, मतलब अगर हमारा पिक पहला वाला पिक यहाँ ख़त्म हो रहा है इस वाले पोर्शन पे, तो ग्रीन सेकंड वाला जो हमारा ग्रीन स्क्रीन वाला पिक है वो उससे आगे होना चाहिए। वैसे ही आप अगर देखेंगे कि मैं अगर थर्ड वाले ट्रैक में आती हूँ तो ग्रीन स्क्रीन वाला मेरा जो पिक है वो मेरा यहाँ ख़त्म हो रहा है, ये देखिए। तो मेरा जो थर्ड ट्रैक का जो ग्रीन स्क्रीन का जो मैंने पिक रखा है जहाँ पे मैं जूम इन का इफेक्ट डालूँगी वो उसके बाद होना चाहिए। इसी तरीके से फोर्थ और फिफ्थ तो हमारा वीडियो है। हम हमारे पहले पिक को सिलेक्ट करेंगे और फिर प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे। प्रॉपर्टीज़ में हमें चार टैब्स को एडजस्ट करके हमारा जो ग्रीन स्क्रीन है उस तक हमें अपने जूम को लेके जाना है। तो जो चार टैब्स हैं वो हैं scale X, scale Y and location X and location Y. मैं सबसे पहले स्केल एक्स को एक से चार बना रही हूँ, स्केल वाई को भी मैं चार बना रही हूँ क्योंकि एक्चुअली हमारा जो ग्रीन स्क्रीन है वो काफ़ी दूर है। लोकेशन एक्स को भी मैं एडजस्ट कर रही हूँ और लोकेशन वाई को भी, ताकि वो ग्रीन स्क्रीन जो है वो मेरे स्क्रीन के काफ़ी हद तक कवर कर ले। मैं स्केल एक्स को बना रही हूँ फाइव, स्केल वाई को भी मैं फाइव बना रही हूँ। ये देखिए काफ़ी हद तक सेवेंटी परसेंट कवर हो गया है ग्रीन स्क्रीन से। अब दोबारा से स्केल एक्स को हम थोड़ा चेंज कर रहे हैं, से सिक्स बनाया है और स्केल वाई को भी सिक्स कर दिया है। ये देखिए स्क्रीन करीब करीब नाइन्टी परसेंट ढक गया है। थोड़ा और चेंज कर लेते हैं, सिक्स पॉइंट फाइव ज़ीरो से इसको सेवन पॉइंट फाइव ज़ीरो बना देते हैं। ये देखिए ये हमारा ग्रीन स्क्रीन पूरी तरीके से हमारा ढक गया है। हम एक बार प्ले करके देख लेते हैं कि हमारा जूम ठीक से हुआ है कि नहीं।
पांचों ट्रैक्स में जो मेरे पिक्स थे मैंने उन्हें पूरा कर लिया है, ये देखिए। और मैं अभी आपको थोड़ा सा चला के दिखा रही हूँ कि ये कैसा बना है। ये देखिए फ्रेंड्स, वीडियो में जूम इफ़ेक्ट आ गया है। मैं आशा करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आपको सबसे पहले मेरा वीडियो मिले। तो आज इतना ही, मैं फिर मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। तब तक stay healthy and safe. Thank you.